प्रुस्कार, स्वागत है आप सभी का साहिति, आज की इस वीड़ों में हम लोग डॉक्टर राधा क्रिश्णन जी द्वारा रचित एक प्रशिद्ध रचना, एक प्रशिद्ध व्यक्ति गें, जिनका नाम आप सभी जानते हैं, सरदार वरलब भायपट, क्योंकि हमारे भा इस पार्ट में हम लोग उनके इस पार्ट के शारांस को पढ़ेंगे, तो बहुँ विकल्पी प्रश्ण है उसे करेंगे, तथा इसके बाद वाली वीडियो में हम लोग इसी पार्ट से संब्द रखुतरिया प्रश्ण, बोध मूलग प्रश्ण, भासा बोध को करेंगे, तो मेरा आप सभी बोध है, आप दोनों वीडियो को एक साथ देखने का प्यास करें, ताकि आप इसके जो पूरे फायदे है, इस पार्ट को पूरी तरीके सकें, कि सारांस को भी जान सकें, और उसके प्रश्ण होती है कि अपने उप्योग में आ सकें, तलिए देरी ना करत करते हुए पार्ट के शारांस को पढ़ना बुरू करते हैं, तेखे सरवपर्थम, सरदार वनलब भाई पटेल जी के बारे में बता है कि एक भारी जो सतंता है, हमने जो सतंता प्राप्त की है, बाताओं में से एक है, और साधा क्रिश्न, व्यक्तित्व एवं कृतित्व य में बताते हैं कि पटेल जी के जीवन को हम लोग तीन अगों में देख सकते हैं, एक क्रांतिकारी के रूप में, एक राजनीता के रूप में, और एक सासके, उनको हम तीन रूप में देख सकते हैं, तो तंतता से पूर्व जो पटेल जी थे, जो एक अनुशासित सिपाही तो अपने नेता महात्मा गांधी के आदर्शों का पालंकिया करते थे, वो भी कारे उन्होंने किया महात्मा गांधी के अनुप्तुधी जी, पोर्षद, मार्दोली और सतन तता के अनेक लडाईयों में उन्होंने गांधी जी के साथ दिया, गांधी जी के साथ में आगे रह परन्तु उन में स्वष्ट वादिता थी रुणता थी और दुर्दर्शिता थी परिवार से यदि हम बात करें तो एक किसानों के हित्ता थी जो गहरी रूची थी वो किसानों के हित्ता किसानों की भलाई को वे जादा बहुत था के बात दो वर्षों में उन्हों अपनी स्वष्ट और लोगों को समझाने की शक्ति यह लोगों को समझा कर उन्हों थान सो छोटे-छोटे राज्ये थे उसे भारतिय संग्यों में मिला दिया आप इसी से समझ सकते हैं कि उनका व्यक्षित थी बूर्दर्शिता थी वो अधि अपने सूझ बुच के दम पर उन्होंने चुट फांसों राज्यों को भारतिय संग्यों मिलाने का अफ़त ही महानकारे किया जैसा कि सधानमंत्री नहरू ने कहा था कि पर्टेल जो है कार्तिय एक ताक है कार्तिया व्यक्षित थी उनको एक करने में पर्टेल जी का जोगों को अपनी बात समझा पड़ती थी और उनकी जो राजनीक अच्छता थी और राजनीतिक वो चतुर थी उससे प्रस्तांसरीक एकता लाने में काफी सफ़ता हुई और यही भारत को कबल बना दिया भारत के जिर्माण में महतुप्त अधार शीला प्रतिया जेश के अब भी विविन भागों को देखिए यहां पर संप्रदाइक भेद भाव है चातिगत घ्रना तीव रहे अभी हमारे सरवाजनीक जितन में चाही हुई है सबसे पहले हमें क्या करना है पहले सबसे उपर हमें आपको भारतिया मानना चाहिए हमें राजा कृष्ण की पताते और इसी संबंद में पटेल जी की एक टिपड़े है पताते हैं कि इस सारे को करने में पटेल जी ने बहुत महतरी जोग्डान दिया है और यहां पटेल जी के एक एतिहास उपलब दी है कितना अधिक नहीं तो कम से कम भार्क से की जा सकती है जब उनकी वृत्तित अब के लाबा पटेल जी के पारे मतलाया जाता है कि वे एक साहसी देश बहुत है सासन में प्राण सूर्जी वाले बेक्ती थे उज़े याद है कि तब समय हमारे तीन महान नेता विभिन नगरपालिकाओं के अध्यक्ष थे लाजेंदर बाबु पतना नगरपालिका के अध्यक पत्रबाद कहाँ है इनका कहना था कि हमें अपने मदभेधों को बुला कर देश में पूर्ण और एक्ता लानी होगा हमें अपने सामने मानवता के जीवन अंश के रूप में महान भारत के विचार को रखना होगा तैनि कि पतेल जी हर वक्त हर परिस्थिती बारतिय एक्ता को देश को ऊपर रख थी इसमें संगठन की भावना को बनाय रखना उतका इस कारे था जब प्रशासक के रूप में पुजरात में बाढ़ आई थी उन्होंने बाढ़दोली अंदोलन संगठिन किया उन्होंने उनस अभी छेत्रु यहां-जहां कारिकिये अपनी संगठन चेत्र में कारिक किया है, चाहे वो एक राजनेता के रूप में हो, चाहे वो एक प्रचासक के रूप में हो, वहाँ पर अपनी चमता का पूर्चा है, अपनी चमता में जो संगठन की भावना है, संगठन की उसको दिखलाया है, उन्होंने अधुने अधुनिक बनाने में बन योगदान दिया जब तक हम गरीबी के राक्षस को अर्थात चातीगत और संप्रदाइग मद्भेत के कारण को नहीं मिठाते तक हम भूख बेरुजगारी और बिमारे को नहीं कम कर पाते तक अपने लोगों के जीवन इस्तर को उचा नहीं उठाए जा सकता है ये बात पटे जाएक मद्भेत है उसे हटाना होगा जब हम उसे हटाएंगे वेरुजगारी को हटाएंगे तो लोगों का जीवन इस्तर अपने आप ही उचा होता जी हम सर्दार वल्लब भाई पटेश जी को याद करते हैं आधोनिक भारत के निर्माताओं के विए उनकी करतव्य निष् इसे बात बताते हैं नाधा किष्णी निष्टा के लिए स्थर्ष की दिए वह महात्मा गांधी के विश्वस्नी एलेप्जिने लिए गांधी जी के प्रतेक शब्दों का वह कानून था और उन्हीं बातों को भे बाना करते हैं के अलावा महराजा ग्वालियर ने जो गट वनलब्भय पटिलदी की वारेम बताया जा रहा है कि भुरदर्शी तो थे ही अंतावान तो थे ही और उन्हें क्रोध भी आता था परंतु क्रोध में कभी एक फ्रांजिक संस्वन को नहीं खुख लुए दम भी नहीं थे अहंकारी नहीं थे परंतु उनकी इतीत के प्रति अवश्य किया है कि आदर्शों से जिदे आंतों को चाने और मूल जिद्धांतों को कभी भी नाच्वाणी अनुसासित आज्यकारिता के माद्यम से सर्दार वडलब भाई पटेल जी ने वतंतता का उदाहरन सामय तो हमें यहां सर्दार वडलब भाई पटेल जी के जिदेन के अनेको अनेक शिक्तिरों को देखने को मिल दा है कि रूप में हमारे पास एक साहसी क्रांतिकारी विद्वान राजनेता आदर्श प्रशासक दिखलाई पड़ते हैं यदि हम सर्दार वडलब भाई पटेल के इनकों को याद रखे तो देश रंदर प्रगति करेगा कि आसा है कि उनके ये गुण हमें प्रेणाद देते रहें साथ क्रिश्न जी वता रहें कि प्रदार वडलब भाई पटेल दी का जो चरित रहें जो व्यक्तित्व हैं वह बहुत ही जादा प्रभावसाली है और उसमें अनको अनेक रूप देखने को एक रांतिकारी का भी पड़ता है विद्वान वेक्ति का एक राजनेता का एक आदर्ष प्रसा सक्था यहां पर यह मुख्यों से हम वडलब भाई पटेल जी के प्रयास कर रहें कि वेक्तित्व को जानने का प्रदा है इस पार्ट से समस्चित बहुविकल्पी प्रशने के देख रहेते हैं देखिए पहला प्रशने सर्दार बललब भाई पटेल पार्ट के लेख़ब कौल है जैसा कि मैंने बार बार बताया है कि सर्दार बललब भाई पटेल पार्ट के लेख़ब डॉक्टर साधा कृष्ण पर देखिये की वा संखरी और किसकी काफी चर्चा रषिदि है दिख्या है चार विपकल्प कर सुर भासी चाह क्षारे की दूराचारखी नगल या है च Dash Den zwei दूराचारखी दूरा है प्राश्चारखी और आखरी वह विकल्पी प्रशन है, हमें अपने मद्भेदों को क्या करके देश में पूर्न संगठन और एक्ता लानी है, यानि हम क्या करेंगे तो हमारे बीच की मद्भेद जो है वो दूर हो जाएंगे और जब मद्भेद दूर हो जाएंगे तो हमारा देश जो है वो को देखा बहुवी कल्पी प्रश्नी तठीक इसके बाद वाली वीडियो में हम लोग इसी पार्ट से समझें तो लगुतरिय प्रश्न, बोध मुलग प्रश्न एवं आसा बोध के प्रश्न को देखेंगे आप दोनों वीडियो को अवस से एक साथ देखें और आशा है कि यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी आप लोगों को चुप योगी होगी तो इस चानल को स्ब्स्क्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ज़िए